नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Dr. Amit Maheshwari और आप सभी का स्वागत करता हूं आज की एक बहुत वैल्यूएबल इंफॉर्मेटिव वीडियो में। आपने थंबनेल तो पढ़ ही लिया होगा, पाँच साल काम और जीवन भर आराम। अब प्रश्न यहाँ पर यह उठता है कि अरे माहेश्वरी जी, पाँच साल काम और जीवन भर आराम, तो आप ऐसा क्यों नहीं कर लेते? दोस्तों, हर व्यक्ति के जीवन का उद्देश्य अलग होता है और financial freedom की बात करूं तो मैं दस साल पहले ही अचीव कर चुका था। आज अगर मैं आने वाले समय में काम ना भी करूं तो मेरे पास बहुत अच्छा सेटअप ऑफ अर्निंग है जहां से मैं फाइनेंशियली फ्री हो चुका हूं और मुझे काम करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन हर व्यक्ति के जीवन में कुछ उद्देश्य होते हैं। वो अपने पैशन के लिए काम करता है, अपने प्रोफेशन के लिए काम करता है, अपने सेल्फ सेटिस्फैक्शन के लिए काम करता है। लेकिन फिर भी आज हम इसी विषय पर बात करने वाले हैं कि पाँच साल काम और जीवन भर आराम।
This video is powered by Metas Lifestyle, India's leading manufacturer of stainless steel, modular kitchen, bathroom vanity, wardrobes and steel interior. Franchisee showroom, pan India.
आइए इस बात को समझने से पहले पहले हमें समझ लें कि पैसे कमाने से आज़ादी हमें कैसे मिले। मतलब हम अपनी लाइफ में ऐसा क्या काम करें कि हमें पैसा कमाने से आज़ादी मिल जाए। कहते हैं ना कि अगर आपके पास भरपूर पैसा हो और आपका पैसा भी आपके लिए पैसा कमा रहा हो तो आपको पैसा कमाने के लिए काम करने की ज़रूरत नहीं है। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो जिनको पैसा कमाने के लिए काम करने की ज़रूरत नहीं है, उनका पैसा ही उनके लिए पैसा कमा रहा है। जैसे बहुत सारे लोगों को आपने देखा होगा, बहुत प्रॉपर्टी उनके पास है और उनकी बेशुमार प्रॉपर्टी रेंट पर उठी हुई है, हर महीने सीधा सीधा रेंट आ जाता है, तो वो पैसिव इनकम का एक पार्ट है। दोस्तों, हर व्यक्ति के जीवन में लेकिन ऐसा नहीं है कि उसके पास अपार धन संपत्ति है, अपार पैसा उसके पास है, अपार प्रॉपर्टी उसके पास है। तो हमें करना क्या है? financial freedom अचीव करने के लिए ना कुछ बहुत बेसिक स्टेप्स हैं। कहते हैं कि जीवन में हर व्यक्ति को वो नहीं मिलता जो वो चाहता है, हर व्यक्ति को केवल उतना ही मिलता है जितना वो डिजर्व करता है। मतलब जितना एक व्यक्ति की काबिलियत है, जितनी उसकी औकात है, कड़ा वर्ड बोलूँ तो औकात है, या जितनी उसकी कार्य करने की क्षमता है उतनी उसकी अर्जन करने की क्षमता है, यदि कुछ अपवाद छोड़ दिए जाएं। अपवाद मैं क्यों कह रहा हूं कि आपका जन्म ही धीरूभाई अंबानी के घर में हुआ है तो वो एक अपवाद है, चाहे आप काबिल हैं या नहीं है, आपके पास पैसा आने वाला है। या आपने एक ऐसे परिवार में जन्म लिया है जिसकी करोड़ों की संपत्ति पहले से ही है, लेकिन हर व्यक्ति के साथ असंभव नहीं है। तो financial freedom पाने का रास्ता क्या है, तरीका क्या है? एक मेहनती व्यक्ति, एक व्यक्ति जो सेल्फ मेड बनना चाहता है, उसके लिए financial freedom का रास्ता क्या है? Number one, work hard. वो कहते हैं ना कि work hard, work hard, work hard, work hard. अब वर्क हार्ड की डेफिनेशन क्या है कि कड़ी मेहनत करो। दोस्तों ध्यान रखिए, एक मजदूर भी कड़ी मेहनत करता है तो क्या उसकी सफलता के चांसेस बहुत अधिक हैं? नहीं। वर्क हार्ड का मतलब है कि आप कड़ी मेहनत के साथ साथ निरंतर अपनी काबिलियत में इजाफा करो, नई नई चीज़ों को सीखो, समझो, उससे कैसे पैसा कमाया जा सकता है इस पर विचार करो।
Work hard and earn money. ऐसा काम करो जिससे आपको पैसा कमे, और जितना ज़्यादा पैसा कमाने पर आप फोकस करेंगे उतना आसानी से आपकी अर्निंग बढ़ना शुरू हो जाएगी। लेकिन अर्निंग बढ़ाने के लिए तक आप लर्निंग नहीं करेंगे, आपकी अर्निंग बढ़ने वाली नहीं है। Try to find out the different different ways to earn more money, fine. उसके बाद सेव money. बहुत सारे लोगों को देखा है कि जैसे उनकी आय बढ़ना शुरू होती है ना, तो वो आय बढ़ने के साथ साथ अपने खर्चे भी बढ़ा लेता है। थोड़ी सी इनकम बढ़ी नहीं कि बाइक ईएमआई पर ले ली, थोड़ी सी इनकम बढ़ी नहीं कि एप्पल आईफोन ईएमआई पर ले लिया, और इनकम बढ़ी नहीं कि और खर्चे करना शुरू कर दिए, लाइफस्टाइल चेंज करना शुरू कर दिया। हाँ, जीवन की ये ज़रूरत है कि हमें अपना लाइफस्टाइल चेंज करना है, लेकिन हमें ये भी देखना है कि कैसे हम अपने भविष्य को बेहतर बना सकते हैं। अपनी लाइफ को सिक्योर करने के बाद आप अगर अपनी महत्वाकांक्षाओं को पूरा करते हैं तो ये बिल्कुल भी गलत नहीं है। लेकिन अर्निंग से ज़्यादा आप लाइबिलिटीज लेकर अपनी महत्वाकांक्षाओं को पूरा करते हैं तो समझ लीजिए आपका भविष्य खतरे में है, उसके आगे भविष्य में उसका कुछ भी हो सकता है। उसके बाद money कमाना जितना इंपॉर्टेंट है उतना ही इंपॉर्टेंट money सेव करना है, लेकिन उससे कहीं ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सेव्ड money को इन्वेस्ट करना। इसीलिए स्टार्ट investing, निवेश करना शुरू करें। दोस्तों आपने देखा होगा बहुत सारे Videos में लोग कहते हैं निवेश करें, निवेश करें। अरे समस्या ये है कि निवेश तो करें पर कहाँ। आज इसी विषय पर हम बात करेंगे कि कहाँ निवेश करें, है ना। अब उसके लिए करना क्या है, how to start investing, शुरू कैसे करें। सबसे पहले अपनी इनकम का 10 से 20 प्रतिशत हर महीने बचत जरूर करें। अपनी इनकम से 20%, 10%, 15%, 30%, 40% जितनी आपकी कैपेबिलिटी है। जब लोगों की आय अधिक होती है तो वो ज़्यादा सेविंग कर सकते हैं, लेकिन जहां पर आय बहुत कम है तो बेसिक ज़रूरतों को पूरा करने में ही बहुत ज़्यादा पैसा खर्च हो जाता है। फिर भी 10 से 20% कोई भी व्यक्ति आसानी से सेव कर सकता है। सेव करने के बाद अपना एक ओपन करें डीमैट अकाउंट। डीमैट अकाउंट करने के बाद एसआईपी शुरू करें, सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट plan, फाइन। आप डीमैट अकाउंट जिस भी ऑर्गेनाइजेशन में खोलें, जिस भी कंपनी में खोलें, जैसे एंजल ब्रोकिंग है, आईसीआईसीआई का है, एचडीएफसी का है, ऐसे बहुत सारे डीमैट अकाउंट हैं। ये कोई प्रमोशनल वीडियो नहीं है जिसमें मैं आपको बताऊं कि कहाँ डीमैट अकाउंट खोलो, अकाउंट खोलने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर लिंक पर क्लिक करो, ये कोई प्रमोशनल वीडियो नहीं है। डीमैट अकाउंट खोलें जहां भी आपको लगता है जस्टिफाइड अकाउंट है, यहाँ पर मैं अच्छे से इस अकाउंट को मैनेज कर सकता हूँ। कोशिश करें अपने बैंक में ही अपना डीमैट अकाउंट खोलें, फाइन। उसके बाद स्टार्ट एसआईपी, जो भी आपने सेविंग की है, एग्जाम्पल के रूप में मान लेते हैं अगर आपकी केवल दस हज़ार रुपये सैलरी है तो दो हज़ार रुपये महीना बचाएं। हर महीने दो हज़ार कंसिस्टेंसी से आप सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट plan के थ्रू इन्वेस्ट करना शुरू करें, फाइन। उसके बाद know the power of compound interest. लोगों को लगता है ना यार दो हज़ार रुपये महीना बचाने से क्या होगा, पाँच हज़ार बचाने से क्या होगा, दस हज़ार बचाने से क्या होगा, साल के एक लाख बीस हज़ार ही तो होंगे, इससे होगा क्या। उसके लिए ज़रूरत है पावर ऑफ कंपाउंड इंटरेस्ट को समझने की। दोस्तों इस बात को मैं एक एग्जाम्पल के रूप में आपको बता सकता हूं। दो दोस्त हैं, एक जय और एक विजय। दोनों ही अच्छी अर्निंग करते हैं, समान अर्निंग करते हैं।
और मान लेते हैं कि दोनों की अर्निंग है पच्चीस हज़ार रुपये पर मंथ, जय की भी और विजय की भी, और दोनों ही बीस प्रतिशत सेव करते हैं, मतलब पाँच हज़ार जय सेव करता है, पाँच हज़ार ही विजय सेव करता है। लेकिन जय कहीं भी अपने पैसे को इन्वेस्ट नहीं करता, वो जो भी बचत करता है अपने पास बचा के रख लेता है, संभाल के रख लेता है, संजो के रख लेता है, ये सोच के कि मेरा पैसा मुझसे बेहतर कौन अच्छे से संभाल सकता है, ना तो बैंक, ना एसआईपी, ना कहीं और किसी तरह का निवेश। अपने पैसे को संजो के अपने पास रखता है, कहीं भी इन्वेस्ट नहीं करता, लेकिन नियमित पांच हजार रुपये महीने बचाता है। जो विजय है वो भी पांच हजार रुपये महीने बचाता है, लेकिन वो एसआईपी करता है या शेयर में या म्यूचुअल फंड में, जहां भी उसको लगता है कि भाई ये अच्छी अपॉर्चुनिटी यहाँ इन्वेस्ट किया जा सकता है, छोटा सा अमाउंट सिर्फ पाँच हज़ार रुपये महीने वो इन्वेस्ट करता है। तो आइए देखते हैं पावर ऑफ कंपाउंड इंटरेस्ट क्या कहते हैं। कहते हैं ना कि अगर आप सही तरीके से इन्वेस्ट करें और शेयर मार्केट से मिलने वाला रिटर्न आसानी से बारह से पंद्रह परसेंट का आपको मिल जाता है पर एनम लॉन्ग टर्म में। प्रॉब्लम क्या है, बहुत सारे लोग जब investing करते हैं तो जरा भी शेयर मार्केट में उसका प्राइस नीचे आता है तुरंत बेच देते हैं, यार घाटा हो रहा है, नुकसान हो रहा है, बेच दो। अगर थोड़ा सा भी प्राइस बढ़ता है तो कहते हैं फिर दोबारा बेच दो। मतलब खरीद बेच का जो खरीद फरोख्त का काम है ना, उस पर फोकस करते रहते हैं। लेकिन जो सही इन्वेस्टर होते हैं, स्मार्ट इन्वेस्टर होते हैं, वो लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करते हैं। तो चलिए लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट अगर आप करते हैं तो क्या प्रभाव होता है उस छोटे से अमाउंट का। जय ने पाँच हज़ार रुपये महीना सेव करना शुरू किया केवल अपने पास, और विजय ने भी पाँच हज़ार रुपये महीना सेव करना शुरू किया, लेकिन साथ में वो उसको इन्वेस्ट कर देता था। मैं मान लेता हूँ ट्वेल्व परसेंट का एनुअल ग्रोथ रिटर्न आपको मिलता है सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट plan में। तो पहले साल जय के पास साठ हज़ार, विजय के पास इंटरेस्ट मिलाकर तिरसठ हज़ार चार सौ बारह, मतलब तीन हज़ार चार सौ बारह उसको इंटरेस्ट मिल गया एक साल में। पाँच हज़ार रुपये जब पहले महीने आपने जमा किया तो पहले महीने at the end of the year बारह महीने का ब्याज मिला, फाइन। फिर सेकेंड ईयर अगर देखें तो उसका एक लाख बीस हज़ार रुपये हो गया, लेकिन इसका हो गया एक लाख चौंतीस हज़ार आठ सौ सड़सठ रुपये, मतलब चौदह हज़ार आठ सौ सड़सठ रुपये उसको ब्याज मिल गया, ग्रोथ मिल गई। क्यों? क्योंकि ये पावर ऑफ कंपाउंड इंटरेस्ट को जानता है। ठीक उस तरह से तीसरे साल एक अस्सी और यहाँ पर हो गया दो पंद्रह तीन सौ चौरासी। इंटरेस्ट अमाउंट आप कैलकुलेट कर सकते हैं। फ्रेंड्स बहुत आसान है, आप गूगल पर सर्च कीजिए कंपाउंड इंटरेस्ट कैलकुलेटर, बिल्कुल सिंपल है, कंपाउंड इंटरेस्ट कैलकुलेटर, और वहां पर क्लिक कीजिए और जितने पैसे आप हर महीने सेव करना चाहते हैं उतना अमाउंट वहां फीड कर दीजिए। जैसे मंथली इन्वेस्टमेंट पाँच हज़ार रुपये, रेट ऑफ रिटर्न क्या आप एक्सपेक्ट करते हैं बारह परसेंट, फाइन। तो आप चेक करेंगे कि मुझे बीस साल के लिए करना है, पंद्रह के लिए करना है, पाँच के लिए करना है, दस के लिए करना है, पचास साल के लिए करना है, तो आपका पूरा चार्ट फ्लो वहां पर बन जाएगा कि इतने पैसे इन्वेस्ट करने पर कितना इंटरेस्ट मिलने वाला है, कितना आपका प्रिंसिपल अमाउंट होगा और टोटल एक्युमुलेटेड अमाउंट आपको कितने मिलने की संभावना है। फाइन। पाँच साल बाद देखा गया तो इसके तीन लाख थे, इसके हो गए चार लाख आठ हज़ार तीन सौ अड़तालीस।
दस साल बाद इसके हो गए छह लाख, लेकिन यहां पर हो गए ग्यारह लाख पचास हजार एक सौ तिरानवे। कहते हैं ना power of compound interest long term में काम करती है। जितनी लंबी समय अवधि के लिए आप पैसा निवेश करेंगे उतना ज्यादा कंपाउंड इंटरेस्ट आपको लाभ देने वाला है। यहां पर इंटरेस्ट ही देखेंगे ना तो एक लाख आठ हजार तीन सौ अड़तालीस रुपए। फाइन। यही बात अगर हम पंद्रह साल बाद देखेंगे तो यहां हो गया नौ लाख और यहां हो गया चौबीस लाख सत्तानवे हजार। यहां पर मैंने इंटरेस्ट जो आपको बताया था ये पांच लाख पचास हजार, यहां पर पंद्रह लाख सत्तानवे हजार नौ सौ रुपये इंटरेस्ट हो गया, लगभग उतना ही अमाउंट जितना आपने इन्वेस्ट किया है, है ना। और फिर देखिए बारह लाख यहां पर हो गया उनचास लाख, यहां हुआ पच्चीस साल बाद हो गया पंद्रह लाख और यहां पर हो गया तिरानवे लाख। तीस साल बाद अट्ठारह लाख और एक करोड़ चौहत्तर लाख। कितना बड़ा डिफरेंस आता चला जाएगा। जैसे जैसे समय अवधि लंबी होती जाएगी उतना कंपाउंड इंटरेस्ट बढ़ता जाएगा। अब प्रश्न ये उठता है कि बहुत सारे लोग अब बड़े बुद्धिजीवी लोग हैं, कहते हैं ना कि हम कुछ करें या ना करें लेकिन ज्ञान बहुत होता है हमारे अंदर। आप कमेंट्स में लिखना शुरू कर देंगे सर आप इकोनॉमी की जो आ, हर साल जो आ, मतलब इकोनॉमी आगे बढ़ रही है उसकी वजह से इन्फ्लेशन गैप आ रहा है, आप उसने कैलकुलेट नहीं किया। आप इन्फ्लेशन गैप भी डाल लीजिए पाँच परसेंट, सात परसेंट, आठ परसेंट, आप कैलकुलेटर में सब कुछ डाल सकते हैं। और दूसरी बात, अभी मैंने कहा था कि पाँच साल के लिए निवेश करें, पाँच साल काम करें और उसके बाद ज़िंदगी भर आराम करें, और मैं बात कर रहा हूँ पंद्रह साल, बीस साल, पच्चीस साल, तीस साल की। फ्रेंड, जितनी अर्ली एज में आप शुरू करेंगे, अगर मान लीजिए आज आप पंद्रह वर्ष के हैं तो तीस साल बाद आप मेरी उम्र पर होंगे, पैंतालीस वर्ष की उम्र पर होंगे, है ना। अगर आज आप बीस साल के हैं तो बीस साल बाद आप चालीस वर्ष की उम्र पर होंगे। जितनी जल्दी आप शुभारंभ करेंगे investing का, उतना ज़्यादा आपको ग्रोथ रेशो मिलने वाला है। और दूसरी बात, अगर पंद्रह साल की उम्र पर आप पाँच हज़ार रुपये महीना कमाते हैं तो क्या पूरी ज़िंदगी पाँच हज़ार रुपये महीने बचाते रहेंगे? नहीं ना, आपकी अर्निंग भी तो बढ़ेगी। तो मैंने ये कब कहा कि आप जब निवेश करें तो पाँच हज़ार ही करते रहें हर महीने अगले तीस साल तक? ये तो एक उदाहरण के रूप में है। आपके पास कैलकुलेटर है कि हर बार हर साल आप कितना परसेंट इन्वेस्टमेंट बढ़ाएंगे। पहले एक साल तक आप केवल पाँच हज़ार रुपये महीने जमा करते थे, आपकी एफिशिएंसी हुई, आपकी सैलरी बढ़ी, आपकी इनकम बढ़ी, अब आप आठ हज़ार रुपये महीने जमा करते हैं। हो सकता है कोई ऐसा समय भी आएगा जब पचास हज़ार रुपये महीना आप सेविंग करते हो, हो सकता है ऐसा समय भी आएगा जब पचास लाख रुपये महीना सेविंग करते हो। तो ये तो आपकी आय पर निर्भर करता है और आपकी आय निर्भर करती है आपकी योग्यता पर। दुनिया के सफल लोग अपनी योग्यता में निरंतर इजाफा करते हैं। वॉरेन बफे ने कहा कि अगर मुझे दोबारा से अपनी लाइफ को शुरू करने का मौका मिले तो मैं एसआईपी का सहारा लेके ही अपने पैसे को बढ़ाऊंगा और ज़्यादा से ज़्यादा बुक्स अध्ययन करने की स्पीड को बढ़ाऊंगा। The more you learn the more you earn. ये आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप अपनी लाइफ में कैसा सोचते हैं। इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट जो बात है कि चाहे आप कितनी भी नॉलेज ग्रैब कर लें, कितनी भी जानकारी इकट्ठा कर लें, जब तक आप उसका इंप्लीमेंट अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में नहीं करेंगे आपको कोई रिजल्ट मिलने वाला नहीं है। चाहे पाँच साल की बात करें, दस साल की बात करें, पंद्रह की करें या पूरे जीवन की बात करें, ज़रूरत है अपनी काबिलियत में इजाफा करने की, ज़रूरत है कंसिस्टेंसी से इन्वेस्ट करने की, ज़रूरत है अपनी इन्वेस्टमेंट को इनकम बढ़ने के अनुपात में सेम रूप से बढ़ाने की। मतलब पच्चीस हज़ार इनकम पे पाँच हज़ार अगर आप करते हैं और इनकम यदि एक लाख हो जाए तो आपको बीस हज़ार रुपये सेविंग करनी चाहिए। जब आप इस फार्मूले का इंप्लीमेंटेशन अपनी लाइफ में करेंगे तो आप जल्दी अपने financial गोल्स को अचीव करेंगे। मुझे ये बात सत्ताईस साल की उम्र पर समझ में आई थी, लेकिन मेरे बेटे को ये बात अट्ठारह साल की उम्र में समझ में आ गई। और बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिसको जीवन के अंत तक भी ये समझ में नहीं आया कि लाइफ के साथ करना क्या है। फ्रेंड्स, मैं अपने अनुभव के माध्यम से अपनी लाइफ का एक्सपीरियंस आपसे शेयर करता हूं और मेरे business टाइम से एक्स्ट्रा टाइम निकालकर आप लोगों को ट्रेनिंग वीडियोस बनाकर डिलीवर करता हूं। यदि उसके बावजूद भी आपके मन में कोई प्रश्न है तो आपसे रिक्वेस्ट है कि वो प्रश्न आप कमेंट बॉक्स में लिखें, मेरी टीम उसको देखेगी और आने वाले वीडियोस में आपके सवाल का जवाब जरूर देंगे। कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं और ईश्वर से कामना करता हूं कि आप जल्दी फाइनेंशियली फ्री हों और अपनी ज़िंदगी को अपने हिसाब से जिएं। जय हिंद, जय भारत।